हेलो दोस्तों, आप लोगों को यह तो पता होगा कि जब भी एक बच्चा जन्म लेता है या पैदा होता है तो वो रोने लग जाता है और जैसे ही बच्चा रोता है तो उसकी मां और डॉक्टर दोनों शांत हो जाते हैं और खुश हो जाते हैं कि बच्चा बिल्कुल ठीक है और स्वस्थ है। लेकिन क्या आप लोगों को यह पता है कि एक बच्चा जन्म लेते ही क्यों रोने लग जाता है और क्या बच्चे का पैदा होते ही रोना सही होता है और जन्म लेते ही बच्चा ना रोए तो क्या होगा? तो चलिए दोस्तों, इस वीडियो में हम आपको ये बताएंगे कि बच्चा पैदा होते ही रोने क्यों लग जाता है और उसका रोना क्यों जरूरी होता है। लेकिन उससे पहले आप लोगों को ये जो लाल रंग का सब्सक्राइब बटन दिख रहा है, इसको दबाकर ये घंटी जरूर दबा लें ताकि आपको हमारी वीडियो सबसे पहले मिलती रहे। दोस्तों, आप लोगों को यह तो पता होना चाहिए कि जब एक बच्चा अपनी मां के गर्भ में होता है तो वह खुद से सांस नहीं लेता, ना ही खुद से खाना खाता और ना ही खुद से पानी पीता, तो वो जिंदा कैसे रहता है? तो आप लोगों को बता देते हैं कि मां के गर्भ में बच्चा एक थैली में बंद होता है और उस थैली में पानी जैसा तरल पदार्थ भरा होता है जिसे एमनियोटिक फ्लूइड कहते हैं, और यह पानी जैसा तरल पदार्थ बच्चे को चोट से बचाता है और उसके शरीर के तापमान को बनाए रखता है। बच्चा जिंदा रहने के लिए मां के शरीर से एक गर्भनाल से जुड़ा होता है जिसे अम्बिलिकल कॉर्ड कहते हैं या प्लेसेंटा भी कह सकते हैं, और इसी गर्भनाल के जरिए मां के शरीर से ऑक्सीजन, प्रोटीन, कार्बोहाइड्रेट, वसा और अन्य भोजन वाले पदार्थ बच्चे के शरीर में जाते रहते हैं और बच्चे को इसी गर्भनाल के जरिए वो सारी चीजें मिलती रहती है जो उसको जिंदा रखने के लिए जरूरी होती है। और इसीलिए बच्चे के लंग्स यानी फेफड़ों को 9 महीने तक कोई काम नहीं करना पड़ता, यानी वो निष्क्रिय यानी इनएक्टिव रहते हैं। लेकिन जैसे ही बच्चा मां के शरीर से बाहर निकलता है तो उसकी गर्भनाल को काट दिया जाता है। और पहले तो बच्चा जब तक 9 महीने मां के गर्भ में था तो वो पूरी तरह से उसकी मां पर निर्भर था और उसको गर्भनाल के जरिए सब कुछ मिल जाता था। लेकिन जैसे ही बच्चा मां के शरीर से अलग होता है उसे खुद पर निर्भर होना पड़ता है, खुद से सांस लेना पड़ता है। लेकिन उस समय बच्चे के फेफड़े निष्क्रिय होते हैं क्योंकि वो 9 महीने से कोई काम नहीं कर रहे थे और उनमें तरल पदार्थ भर चुका होता है जिसे एमनियोटिक फ्लूइड कहते हैं। और इसलिए बच्चा पैदा होते ही जोर-जोर से रोने लग जाता है ताकि उसके फेफड़े सक्रिय हो जाएं और काम करने लग जाएं। और रोने से उसके फेफड़ों पर प्रेशर पड़ता है और उसके फेफड़ों में से एमनियोटिक फ्लूइड यानी तरल पदार्थ साफ हो जाता है और उसके फेफड़े काम करने लग जाते हैं और बच्चे को सांस आने लग जाता है। लेकिन कई बार बच्चा पैदा होते ही रोता ही नहीं है, जो सही नहीं होता। इसलिए डॉक्टर उस बच्चे को उसकी टांगों से पकड़कर उल्टा लटका देते हैं और उसको हल्के हल्के हाथों से मारते हैं ताकि वो बच्चा चिढ़ जाए और चिढ़कर या दर्द से रोने लग जाए ताकि वो अच्छे से सांस ले पाए।
तो दोस्तों, अब आप लोग समझ गए होंगे कि बच्चे पैदा होते ही रोते क्यों हैं और उनका रोना जरूरी क्यों होता है। अगर आप लोगों को हमारी यह जानकारी पसंद आई हो तो इस वीडियो को लाइक और शेयर करना। धन्यवाद।